RESISTORS में आग क्यों लग जाती है? इनके इतने सारे प्रकार क्यों होते हैं? इन स्ट्रिप्स का क्या मतलब है और RESISTORS काम कैसे करते हैं? इन सभी चीजों के बारे में मैं आज इस वीडियो में बताने वाला हूं। RESISTOR क्या होता है? RESISTORS कुछ ऐसे दिखते हैं। इनके कई आकार और प्रकार होते हैं। इन्हें इस सिंबल से दर्शाया जाता है, जिसे आप यहाँ इन इंजीनियरिंग ड्राइंग्स में देख सकते हैं। अगर हम इस एलईडी को लें और इसे 9 वोल्ट की बैटरी से जोड़ें तो यह तुरंत खराब हो जाएगी। एलईडी के अंदर एक पतली तार होती है और बैटरी उसमें बहुत ज्यादा इलेक्ट्रॉन भेजने की कोशिश करेगी तो वह टूट जाएगा। इसलिए हम इलेक्ट्रॉन्स का करंट कम करने के लिए एक RESISTOR लगा देते हैं। RESISTOR एलईडी को सुरक्षित रखने के लिए सर्किट में से ऊर्जा को हटाता रहता है। यह वास्तव में इलेक्ट्रिकल ऊर्जा को ऊष्मा में बदलकर उसे बाहर निकाल देता है। RESISTORS इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को मुश्किल बनाते हैं, इसलिए वे सर्किट में रेजिस्टेंस जोड़ते हैं। रेजिस्टेंस इस बात की माप होती है कि किसी पदार्थ में से इलेक्ट्रॉन्स कितनी आसानी से प्रवाहित हो सकते हैं और हम इसे ओम्स की इकाई में मापते हैं। कई लोगों को गलतफहमी होती है कि RESISTOR स्पीड बम्प की तरह काम करते हैं और इलेक्ट्रॉन्स के प्रवाह को केवल कुछ देर के लिए कम करते हैं, लेकिन असल में RESISTORS कुछ कुछ ट्रैफिक जाम की तरह काम करते हैं और बहने वाले इलेक्ट्रॉन्स की संख्या को सीमित कर देते हैं, जबकि इलेक्ट्रॉन्स की गति में कोई बदलाव नहीं आता। पाइप में बहने वाले पानी को याद कीजिए, उसका बहाव बहुत आसान होता है, लेकिन अगर हम पाइप को आधा ब्लॉक कर दें तो पानी उससे टकराएगा और पानी बहना मुश्किल हो जाएगा और हमें बल लगाकर उसे अवरोध में आगे बढ़ाना पड़ेगा। यही बात इलेक्ट्रिसिटी के साथ भी है। इलेक्ट्रॉन्स एक तार से होकर आसानी से बह सकते हैं, लेकिन अगर हम RESISTOR लगा दें तो इलेक्ट्रॉन्स टकराएंगे और उनका बहना मुश्किल हो जाएगा और इसलिए करंट सीमित हो जाएगा। RESISTOR में वोल्टेज ड्रॉप भी होता है। ये टकराव गतिज ऊर्जा को ऊष्मा में बदल देते हैं और इसलिए RESISTORS गर्म हो जाते हैं। आप में से अधिकांश लोग इन RESISTORS को पहचानते होंगे। ये है metal film resistor, carbon film resistor या कार्बन कॉम्पोजिट RESISTOR। ये कैसे काम करते हैं ये मैं इसी वीडियो में बाद में बताऊंगा और आप खुद से कुछ सर्किट्स बनाने की कोशिश भी कर सकते हैं। ये सारे छेद के जरिए कनेक्ट किए जाने वाले RESISTOR हैं, जिन्हें हम प्रोटोटाइप बोर्ड में लगा सकते हैं या प्रिंटेड सर्किट बोर्ड में सोल्डर कर सकते हैं। सर्किट बोर्ड्स में आमतौर पर कंपोनेंट्स पर लेबल लगे होते हैं ताकि हम उनकी स्थिति पहचान सकें। हम इन्हें थोक में सस्ते में खरीद सकते हैं। ऐसा करना इलेक्ट्रॉनिक्स सीखने और गलतियां करने के लिए अच्छा रहता है। मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दूंगा जिस पर जाकर आप इन्हें खरीद सकते हैं। इनमें एक तय रेजिस्टेंस होता है और RESISTOR की तरह रंगीन पट्टियां होती हैं जो रेजिस्टेंस का मान दिखाती हैं। मैं इस वीडियो में इसे पढ़ना भी सिखाऊंगा। हमें एसएमडी या सरफेस माउंट डिवाइस टाइप के RESISTOR भी मिलते हैं, जिन्हें कॉम्पैक्ट सर्किट बोर्ड्स में इस्तेमाल किया जाता है। इन्हें सीधे सर्किट बोर्ड के मेटल पैड सोल्डर कर दिया जाता है। हम सोल्डरिंग आयरन या सोल्डर पेस्ट का प्रयोग कर सकते हैं, लेकिन कुछ इतने अच्छे होते हैं कि उनके लिए विशेष मशीन की जरूरत होती है। इसमें तय रेजिस्टेंस होता है और सबसे ऊपर एक संख्या दी होती है जो रेजिस्टेंस का मान दिखाती है। मैं इसे पढ़ने का तरीका इसी वीडियो में आगे बताऊंगा। इन सब में रेजिस्टेंस का मान तय है।
लेकिन हमें वेरिएबल रेजिस्टेंस वाले RESISTOR भी मिल सकते हैं। हमें पोटेंशियोमीटर्स और रियोस्टैट्स की तरह मैनुअल रूप से एडजस्ट किए जाने वाले RESISTOR मिलते हैं, जिन्हें हम डायल की मदद से एडजस्ट कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ ऑटोमेटिक वर्जन भी होते हैं, जैसे thermistors, light dependent resistors, varistors आदि। इन सभी RESISTORS में अधिकतम रेजिस्टेंस, वोल्टेज और पावर की रेटिंग होती है। RESISTOR ऊष्मा पैदा करते हैं और एक बिंदु ऐसा होता है जिस पर वे पर्याप्त मात्रा में ऊष्मा बाहर नहीं निकाल पाते। तापमान इतना बढ़ जाता है कि सुरक्षा परत में आग लग जाती है और RESISTOR भी जल जाता है। लेकिन मेरे पास आपके लिए एक सवाल है, RESISTOR को इस एलईडी के पहले लगाना चाहिए या बाद में? आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए और मैं आपको वीडियो के अंत में इसका जवाब दूँगा। RESISTORS कैसे काम करते हैं? आइए देखें कि विभिन्न प्रकार के RESISTORS कैसे काम करते हैं और उनकी बनावट कैसी होती है। कार्बन कॉम्पोजिट RESISTORS को कार्बन या ग्रेफाइट जैसे कंडक्टिंग मटेरियल और क्ले जैसे इंसुलेटिंग पाउडर से बनाया जाता है। इससे ठोस कोर बनता है। फिर हम हर सिरे पर मेटल कनेक्टर लगा देते हैं। यह एक इंसुलेटिंग केस से घिरा होता है। इलेक्ट्रॉन ठोस कोर से होकर बहते हैं। यदि हम किसी RESISTOR के अंदर देखें तो हम बीच में एक ठोस कोर, सिरों पर कनेक्टर और इंसुलेटिंग केस देख सकते हैं। आमतौर पर अब इनका प्रयोग नहीं होता है, क्योंकि नए जमाने के RESISTORS बेहतर काम करते हैं, स्थिर होते हैं और ज्यादा समय तक चलते हैं। कार्बन फिल्म RESISTORS बहुत आम है और बनाने में सस्ते पड़ते हैं। उनमें एक सिरेमिक कोर होता है जिस पर कार्बन की पतली कोटिंग की जाती है। एंड कैप्स में मेटल कनेक्टर जुड़े होते हैं और ये सब एक इंसुलेटिंग केस के अंदर होता है। रेजिस्टेंस के मान को नियंत्रित करने के लिए कार्बन की परत में हेलिकल ग्रूव यानी पेचदार खांचे काटे जाते हैं। इससे इलेक्ट्रॉन्स के लिए संकरा पाथ बन जाता है और हेलिकल कट की पिच बदलने में हम पाथ की लंबाई बढ़ा सकते हैं और चौड़ाई घटा सकते हैं। इस तरह रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। इन उदाहरणों में हम साफ देख सकते हैं कि एक ओम RESISTOR के खांचे छोटे और पाथ चौड़ा है। एक किलो ओम में लगभग तीन घुमाव है और पाथ पतला है और एक मेगा ओम RESISTOR में लगभग पाँच घुमाव है और पाथ बहुत पतला है, इसलिए रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा है। यह कई आकारों में उपलब्ध है। RESISTOR जितना बड़ा होगा उतनी ही अधिक ऊष्मा क्षय होगी, क्योंकि सतह का क्षेत्रफल अधिक है। तो जितना बड़ा RESISTOR उतनी अधिक पावर रेटिंग। इन RESISTORS पर आमतौर पर चार पट्टियाँ दिखती हैं जो रेजिस्टेंस का मान दिखाती हैं। पैकेजिंग पर रेजिस्टेंस लिखा होता है या इसे तुरंत मल्टीमीटर से मापा जा सकता है। हालाँकि कभी-कभी हमें इस चार्ट में मान ढूंढना पड़ता है। हमारे पास दो अंक, एक मल्टीप्लायर और एक टॉलरेंस बैंड है। टॉलरेंस बैंड बाकी पट्टियों से अलग है।
हम पहली पट्टी से शुरू करेंगे जो कि भूरी है, तो यह एक है। दूसरी पट्टी काली है जो शून्य है। तीसरी पट्टी मल्टीप्लायर है जो भूरी है, तो यह दस है। इसका मतलब एक और शून्य हुआ दस, और इसमें दस का गुणा करने पर हमें सौ ओम्स प्राप्त होगा। आखिरी पट्टी टॉलरेंस है। यह सुनहरी है जिसका मतलब प्लस या माइनस पांच प्रतिशत है। यह निम्नतम पंचानवे ओम्स और अधिकतम 105 ओम्स हो सकता है। मल्टीमीटर से मापने पर रीडिंग अट्ठानवे दशमलव दो ओम्स आती है। क्या आप इसका रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं? मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ और मैं वीडियो के अंत में इसका उत्तर दूँगा। मेटल फिल्म RESISTORS बहुत आम है। उनमें एक सेरेमिक कोर होता है जिस पर मेटल की पतली कोटिंग की जाती है। एंड कैप से मेटल कनेक्टर जुड़े होते हैं और ये सब एक सुरक्षा कोटिंग से ढका होता है। रेजिस्टेंस बढ़ाने के लिए मेटल की परत में घुमावदार यानी हेलिकल खांचे काटे जाते हैं। इससे पाथ की लंबाई बढ़ जाती है, मोटाई कम हो जाती है, जिससे इलेक्ट्रॉनों का टकराए बिना बह पाना कठिन हो जाता है, इसलिए रेजिस्टेंस बढ़ जाता है। हम देख सकते हैं कि इस 10 ओम RESISTOR का पाथ बहुत चौड़ा और छोटा है, इसलिए रेजिस्टेंस कम है। यदि हम इसकी तुलना एक मेगा ओम RESISTOR से करें जिसका पाथ बहुत पतला और लंबा है, तो देख सकते हैं कि इसका रेजिस्टेंस बहुत अधिक है। इस तरह के RESISTOR का टॉलरेंस अधिक होता है और स्टेबिलिटी अच्छी होती है, इसलिए कार्बन फिल्म या कार्बन कॉम्पोजिट की तुलना में इन्हें अधिक पसंद किया जाता है। हालाँकि ये थोड़े महँगे होते हैं। ये कई तरह के पावर रेटिंग में उपलब्ध है। आकार जितना बड़ा होगा, रेटिंग उतनी अधिक होगी और यह उतनी ही अधिक ऊष्मा निकालेगा। रंगीन पट्टियाँ रेजिस्टेंस दिखाती हैं और इस वाले पर अक्सर पाँच पट्टियाँ होती हैं। पैकेजिंग पर आमतौर पर रेजिस्टेंस लिखा होता है, या हम मल्टीमीटर से चेक कर सकते हैं, या फिर हम इस चार्ट में भी मान देख सकते हैं। हमारे पास तीन अंक, एक मल्टीमीटर और एक टॉलरेंस बैंड है। पहली पट्टी नारंगी है जो तीन है। दूसरी पट्टी भी नारंगी है मतलब तीन। तीसरी पट्टी काली है जो शून्य है। इन संख्याओं को एक साथ लिखने पर 330 बनता है। चौथी पट्टी मल्टीप्लायर है जो काली है और यह एक है। 330 को एक से गुणा करने पर 330 ओम्स होते हैं। पांचवी पट्टी टॉलरेंस है जो भूरी है, जिसका अर्थ है प्लस या माइनस एक प्रतिशत, तो यह 327 से 333 ओम्स के बीच हो सकता है। जब इसे मापता हूँ तो तीन सौ उनतीस दशमलव नौ ओम्स प्राप्त होते हैं। क्या आप इसका रेजिस्टेंस निकाल सकते हैं? मुझे कमेंट सेक्शन में बताएँ और मैं वीडियो के अंत में इसका उत्तर दूँगा।